नमस्कार दोस्तों, हम कर रहे हैं मैन्युफैक्चरिंग में कास्टिंग का क्वेश्चन है हमारा। Cube casting mould cavity having sides equal to 100 mm is made up of casting is made for casting. एक कैविटी दोस्तों बनाते हैं हम लोग, हो सकता है लकड़ी की हो, हो सकता है ये मेटल की हो, और फिर उसके अंदर हम लिक्विड मेटल पॉर करते हैं। लिक्विड मेटल असल में आप किसी भी किसी भी मेटल को या एलॉय को आप लिक्विड करके आप अपनी डिजायर्ड शेप की कास्टिंग बना सकते हैं। जैसी आप कैविटी बनाएँगे वैसी ही कास्टिंग बन जाएगी। पुराने ज़माने में आप देखेंगे तो जो मूर्तियाँ और ये सब जो अष्ट धातु की मूर्तियाँ ये सब मिलती हैं वो असल में कास्टिंग की ही होती हैं। यहाँ तक कि आप वो मटेरियल ब्रिटल हो या डक्टाइल हो एक्चुअल में आप, मगर मेल्टिंग पॉइंट तो सबका ही होगा, तो आप मेल्ट करके कैसी भी कास्टिंग बना सकते हैं। इवन कास्ट आयरन की भी, उसका नाम कास्ट आयरन इसलिए ही है क्योंकि उसको कास्ट करके आप डिजायर्ड शेप में बना सकते हैं। यहाँ तक कि पाइपें वगैरह भी जो होती हैं वो कास्ट करके मेटल की बनाई जाती हैं कास्ट आयरन की। जैसा शेप आप चाहते हैं वैसा बन जाएगा, जैसी कैविटी रहेगी वैसा ही शेप ले लेगा वो लिक्विड मेटल। तो इसमें हमारे केस में 100 mm की कैविटी है दोस्तों क्यूब शेप की, और cast metal is aluminium whose solidification shrinkage is 6.6%। Solidification shrinkage क्या होती है दोस्तों? जब लिक्विड सॉलिड बनता है उसको कहते हैं सॉलिडिफिकेशन श्रिंकेज, तो वो थोड़ा सा श्रिंक होता है। पानी एक्सेप्शन है, वाटर जो एक्सेप्शन है दोस्तों, वाटर को जब हम लिक्विड को सॉलिड करते हैं तो वो बढ़ता है, उल्टा है उसका हिसाब किताब, मगर बाकियों में क्या है कि वो श्रिंक करता है। और सॉलिड कॉन्ट्रैक्शन इज 5.66%। फिर सॉलिड कॉन्ट्रैक्शन क्या है? ये तो सॉलिडिफिकेशन था लिक्विड से सॉलिड होने में, और सॉलिड कॉन्ट्रैक्शन है कि जब वो सॉलिड ज़्यादा टेम्परेचर पे है और फिर वो जो नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आएगा तो 5.6% कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा। ये दोनों चीज़ें हैं दोस्तों, कोई राइजर वगैरह यूज नहीं कर रहे हैं हम। क्वेश्चन है हमारा, assuming solidification shrinkage to be same in all direction, determine the dimension of the cast cube after cooling. जब दोस्तों एक्चुअल हमें जो मेटल मिलेगा एल्युमिनियम का, उसकी डायमेंशन क्या होगी? क्यूब शेप है तो यानी वो उसका अगर हम साइड बता दें तो हमारा काम हो जाएगा, क्योंकि क्यूब शेप में साइड से ही हम सरफेस एरिया हो या वॉल्यूम हो सब कुछ बता सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं, मान लीजिए कुछ इस तरीके की हमारी माउल्ड कैविटी है क्यूब शेप की, उसके एक फ्रंट व्यू या साइड व्यू आप मैंने बनाया है, एक्चुअल में ये क्यूब शेप है। फिर इसके अंदर जो कास्टिंग जब सॉलिड हो जाएगी दोस्तों तो श्रिंक करके ये कुछ ऐसी हो जाएगी। ये हमारी कैविटी है माउल्ड कैविटी, और ये हमारी एक्चुअल कास्टिंग है। फिर बाद में हम इससे इसको बाहर निकाल लेंगे। कोप और ड्रैग, ऊपर वाले हिस्से को कोप कहते हैं, नीचे वाले को ड्रैग कहते हैं, और अगल बगल इसके जो मिट्टी वगैरह होगी, उसको तोड़ ताड़ के ये कास्टिंग हमारी बाहर आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, और ये क्यूब शेप है तो ये मान लेते हैं कैविटी जो है उसका वॉल्यूम ए क्यूब हो गया और जो कास्टिंग हमारी बनी उसकी स्मॉल ए क्यूब। और हमारा जो माउल्ड कैविटी का साइड दिया हुआ है हंड्रेड एम एम है तो ए क्यूब से बन गया ये हंड्रेड क्यूब। और जो हमारा कास्टिंग का है यही हमें बताना है, ये हो जाएगा दोस्तों A cube into solidification shrinkage जो है one minus six point six percent यानी हंड्रेड से हमने डिवाइड कर दिया। और जो सॉलिड कॉन्ट्रेक्शन है वो है one minus five point six percent यानी फाइव पॉइंट सिक्स को सौ से भाग दे दिया। तो ये हमारी शेप आएगी कास्टिंग की। वन से हमने घटा दिया है, इतना कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है तो हमारे पास जो बचेगा वो इतना होगा सॉलिड कॉन्ट्रेक्शन के बाद, और इतना होगा सॉलिडिफिकेशन कॉन्ट्रेक्शन श्रिंकेज के बाद, और ये सॉलिड कॉन्ट्रेक्शन के बाद। आइए इसको हल कर लेते हैं। ये हंड्रेड क्यूब है, आ, ये आ जाएगा दोस्तों one minus zero point zero six six और ये one minus zero point zero five six. ठीक है दोस्तों, यहाँ से हमारी ए क्यूब आ गया hundred cube into zero point eight eight two और जो हमारा ए आ गया वो आ गया करीब ninety five point nine M M. ये हमारा दोस्तों एक्चुअल कास्टिंग की साइज है, जबकि माउल्ड कैविटी हंड्रेड क्यूब की थी, हंड्रेड साइड की थी, और जो एक्चुअल कास्टिंग बनी उसकी साइड जो है 95.9 या 96 एम एम कह लें आप, 96 एम एम के काफ़ी करीब इतनी ही बची। बाकी जो है चार चार एम एम इसकी साइड कम हो गई है तीनों तरफ से, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई जो है क्यूब शेप की जो कास्टिंग है। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।